तो चलिए आइए अब हम लोग पढ़ते हैं LESSON 73। यहाँ पे हम लोग हाउ टू कैसे इस्तेमाल करते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। तो लुक एट द फॉलोइंग। वह चाय बनाना जानती है। She knows how to make tea. उसे भोजन बनाना आता है। He knows how to cook food. She knows how to cook food. मैं कार चलाना जानता हूँ। I know how to drive a car. तुम साइकिल चलाना सीख रहे हो। You are learning how to ride a bicycle. अगर वाक्य में कर्म ऑब्जेक्ट के बाद जाना, आना, बनाना, चलाना आदि क्रिया वर्ब रहे तो उसका अनुवाद how plus to plus verb के मूल रूप द्वारा होता है। आइए एक्सरसाइजेस करते हैं, कॉन्सेप्ट आपका सब क्लियर हो जाएगा। आप मेरे साथ एक्सरसाइजेस करिएगा। Exercise 73, translate into English. मैं अंग्रेजी लिखना जानता हूँ। I know how to write English. हम लोग क्रिकेट खेलना जानते हैं। We know how to play cricket. उसे मोटर चलाना आता है। He knows how to drive a motor. Hari को अंग्रेजी बोलने, बोलना आता है। Hari knows how to speak English. तुम्हें पत्र लिखने नहीं आते हैं। You don't know how to write a letter. आगे देखिए, मैं घोड़ा चढ़ना जानता हूँ। I know how to ride a horse. मैं रेडियो बजाना जानता हूँ। I know how to play radio. अच्छा, यहाँ पे प्ले भी कर सकते हैं और एक कर सकते हैं।
I know how to switch on the radio. मैं गणित पढ़ाना, वे गणित पढ़ाना जानते हैं। They know how to teach mathematics. उसे चाय बनाने नहीं आता। He doesn't know how to make tea. Next, उसे तैरना आता है। He knows how to swim. अब यहाँ ही और शी जो आपका मन होगा वो आप लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही ऊपर में भी आपका ही या शी जो भी लिखने का मन होगा आप लिख सकते हैं। लड़का होगा तो ही, लड़की होगी तो शी। वह साइकिल चलाना सीख रहा है। He is learning how to ride a bicycle. उसे भोजन बनाने नहीं आता। He doesn't know how to cook food. वह नाचना सीख रही है। She is learning how to dance. क्या तुम्हें रेडियो बंद करने आता है? Do you know how to switch off the radio? ठीक है, तो इस तरह से आप हाउ टू का इस्तेमाल कर सकते हैं सेंटेंसेस में।